नमस्कार दुनिया आज तक में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ नवजोत रंधावा दुनिया आज तक में आपको दिखाएंगे दुनिया की तासा तरीन खबरे लेकिन सबसे पहले नज़र दुनिया टॉप 10 पर राश्पती ट्रम को एक बार फिर से जटका लगा है अमेरिकी राश्पती चुनाओं में गड़बडी कुलेकर ट्रम की और सदार मुखदमे को पेंसिलवीनिया कोट ने खारच कर दिया कोट का फैसला आने के बार ट्रम कॉल्फ केलते नज़र आये जबकि नव निर्वाचत राश्पती जो बाइडन चर्च में रातना करते दिखे अफगानिस्तान से अमेरिकी पोच की वापसी को अफगान सरकार ने जल्दी में लिया गया फैसला बताया अफगान चादीदूत अब्दूला अब्दूला ने ताहाए कि अफगानस्तान में अभी भी जंग जारी और ऐसे में ये बहुत खतनाक कदम है एरान में बेकाबू होते कोरोना महामारी को काबू में करने के लिए दोबारा लॉकड़ून लगा गया है लॉकड़ून के पहले दिन राज़्दानी तेरान की सड़कों पर सनाठा पस्टा रहा एरान सरकार ने सग्रमण को रोखने के लिए दो हफ़तों के लिए लॉकड़ून लगाया लिबनान में जेल तोड़ कर भाग रहे पांच केदियों की सड़क हाथसे में मौत हो गई सानी मीडिया के मुताबे केदी कार में सवार होकर भाग रहे ते तबी कार पेर से जाटक रही शानिवार को मेरूट के बाबदा जेल से 60 केदी भागने में सफल रहे लिबनान में लॉकडाउन के बाबजूद साड़कों पर प्रोदिशन कारीयों का उत्पात लागतार जा रही है सरकार के खलाफ वो प्रोदिशन कर रहे हैं कुलंबिया में कोरोना संकट की बीच हजारों चाथर सड़कों पर उतर आया और राज़वदी की खलाफ प्रोड़ुशन किया राज़्थानी बहोटा में प्रोड़ुशन कर रहे है चाथर शिक्षाक शेत्र में सुधार की मांग कर रहे है सेंसल अमेरिकी देश गौाटेमाला में नए बज़ट के खलाफ इंसक विरोड प्रोड़ुशन हुए राज़्थानी गौाटेमाला सिटी की सौड़कों पर उतरे प्रोड़ुशन कारियों ने संसत भवन में आग लगा दी वही बेकाबू प्रोड़ुशन कारियों को प्रोड़ुशन का मौलाना नेतरत्व कर रहे थे। कोरोना की चापेट में आ गए संक्रमन रोग विश्वशग्यों का कहना है कि अमेरिका में कोरोना से अभी और बड़ी तबाही हो सकती है। बलकि करोनों लोग संक्रमित हैं। हालात यहां इतने खराब हैं कि महज एक दिन में ही एक लाख चौरानवे हजार नए लोग कोरोना की चपेट में आ गए हैं। अमेरिका में कोरोना महमारी की दूसरी लहर ने इस देश को वेबस और लाचार बना दिया है। लाख कोशिशों के बावजूद अमेरिका कोरोना महमारी पर काबू नहीं पा रहा है। ताजा आंकडों के मताबक अमेरिका में अब तक दो लाख बासट हजार लोगों की जान जा चुकी है। जबकि एक करोड चौबिस लाख लोग संक्रेमित हैं। सबसे ज्यादा मामले टेकसस प्रांत में हैं जहां ग्यार लाख साथ हजार लोग संक्रेमित हैं। जबकि दूसरे नमबर पर कैलिफोर्निया हैं जहां करीब 11 लाख कोरोना की चपेट में आए हैं। वहीं फ्लोरिडा में कोरोना मरीजों की संख्या 9 लाख से ज्यादा है। अमेरिका में बिगरते हालात के बेच महामारी को रोकने के लिए कुछ राज्यों ने रात में कर्फ्यू लगाया है। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने एक आदेश जारी कर लोगों से कहा है कि वे रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक घरों से बाहर ना निकले। वही ओहायो के गवर्नर ने भी अपने राज्य में कर्फ्यू लगा दिया है। जबकि कई प्रांतों में मास्क पहनना अनिवारे किया गया है। संक्रमान रोग विशेशग्यों का कहना है कि अमेरिका में आने वाले दिनों में अभी और बड़े पैमाने पर तबाही हो सकती है। आज तक जो रोग। अमेरिकी दबा कंपनी फाइजर ने अपनी कोरोना वैक्सिन की अनुमाती के लिए अमेरिका में आवेदिन कर दिया है। फाइजर का कहना है कि अजाज़त मिलने के महज कुछी घंटे में वो टी का उपलब्द कराना शुरू कर देंगे। वैसे अमेरिका के FDA का कहना है कि उसका लक्षे वैक्सिन को दिसंबर के पहले हफ़ते में अनुमती देने का है। वैश्रिक महामारी बन चुके करोना वारस से दुनिया भर में बड़े पैमाने पर तबाही जारी है। इस जानलेवा वारस ने ना सिर्फ लाखों लोगों की जान ली है बलकि करोडों लोग इसकी चपेट में आए है। लाख कोशिशों के बावजूद करोना महामारी बेकाबू होती जा रही है। अब दुनिया के ज्यादा तरदेशों में इस महामारी की दूसरी लहर देखी जा रही है। वही इस महामारी पर काबू करने के लिए दुनिया भर की दवा कम्पनियों में वैक्सीन बनाने की होड लगी है। अमेरिकी दवा कंपनी फाइजर और उसकी पार्टनर बांटेक ने अपनी COVID-19 वैक्सीन की अनुमती के लिए अमेरिका में आपात अवेदन दिया है फाइजर का दावा है कि FDA से इजाज़त मिलने के महज कोछी घंटे में वो टी के उपलब्द कराना शिरू कर देगी वहीं अमेरिका के Food and Drug Administration का कहना है कि उनका लक्षे वैक्सीन को दिसंबर के पहले हफ़ते में अनुमती देना है इसका मतलब यह है कि अमेरिका में इस साल के आखिर तक कोरोना का वैक्सीन मिलने लगेगा फाइजर का यह वैक्सीन कोरोना को रोकने में 90 फी सदी से ज्यादा कारगर है वहीं अमेरिकी कंपनी मॉडनना और एक्स्ट्राजनेका की वैक्सीन भी अंतिम चरण में है ऐसे में अगले साल तक इस महामारी पर पूरी तरह से काबू पाय जाने की संभावना है आज तक ब्यूरो अमेरिका और जीन के बीच चल रहे ट्रेंड वार के बीच तिब्बत की नर्वासत सरकार के प्रमुक डॉक्टर लूपसंग सांगे ने वाइट हाउस का दोरा किया अमेरिकी मीडिया के मुताबक डॉक्टर सांगे ने वाइट हाउस में तिबत मामलों के नापनुक समनबाइक रॉबर्ट डेश्रो से मुलाकात की तिबत की नर्वासत सरकार के किसी नेता का ये बीते 6 दर्शकों में पहला अधिकारिक अमेरिका दौरा है वहीं अमेरिका के इस कदम से चीन के साथ पहले से चल रहे तल खुरिष्टों में और तनाफ पैदा हो सकता है जानकारों के मुताबक केंद्रिये तिबती प्रुशासन के लिए ये एक एतिहासक कदम है क्योंकि इस से CTA की प्रजात तांतरिक व्यवस्था और इसकी राजुन प्रजामिन नितनियाहू के खलाप वरोद प्रदर्शन लगातार जारी है ये रुशलम में एक बार फिर प्रदर्शन कारियों ने प्रदर्दान मंतरी आवास में घुसने की कोशिश की जिसके बाद पुलिस और प्रदर्दर्शन कारियों के बीच हिंसक छड़प हुई कोरोना संकर से जूज रहे इसराइली प्रदान मंतरी बेंट जामी नितनियाहू की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं रस्टा चार के आरोपों से घ порदान मंतरी नितनियाहू के खिलाफ इस्तीफे की मांग बीचते दिनों के साथ जोर पकरती जा रही है पि-म नितन नियाहू के इस्तिफे की मांग करते हुए हजारों प्रदर्शन कारी एक बार फिर येरो शलम की सड़कों पर उतराए और जम कर विरोध प्रदर्शन किया सडकों पर उत्रे प्रदर्शन कारियों ने जहां प्रधान मंत्री आवास में घुसने की कोशिश की और पुलिस पर हमला कर दिया तो वही बेकाबू प्रदर्शन कारियों को काबू में करने के लिए पुलिस ने बल प्रयोक किया जिसमें कई लोग जखमी हो गए प्रधान मंत्री बेंजामे नितन्याहू के खिलाफ खुली जंग का एलान कर चुके लोगों का घुस्सा प्रदर्शन के दोरान साथवे आसमान पर था पांच महीने से लगातार प्रदर्शन कर रही ये लोग प्रधान मंत्री के इस्तीफे की सिवाई किसी भी बात पर मानने को तैयार नहीं है इसराईली प्रधान मंत्री नितन्याहू रिश्वत और धुकाधड़ी समेत भरष्टाचार के कई गंभीर आरोपों से घिरे हुए हैं और पोट की कार्रवाई का सामना कर रहे हैं दूसरी और नितन्याहू सभी आरोपों को सिरे से खारिज करते रही हैं और सारी कावाईत को राजनेतिक पैंतरे बास्थी करार दे चुके हैं आरोप प्रतियारोप और वार पलटवार के ऐसे दौर में इस्राइल की जाजनेतिक फिलहाल दो राही पर खड़ी नजर आ रही है आज कक ग्योड़ अफगानिस्तान सरकार और तालिबान में चल रही शांती वारता के बीच एक बार फिर से राजधानी कावूल को देहिशत गर्दू ने निशाना बनाया शनिवार सुबा कावूल के अलग-अलग अलाखों में एक के बाद एक कई रौकेट दागे गए जिसमें कई लोगों की मौत हो गई और दरजन भर से जबालोग खाल हो गए रहशत गर्दों ने एक बार फिर अफगानिस्तान की राजधानी कावूल को अपना निशाना बनाया है वो भी तब जब शान्ती वारता के लिए तेजी से पहल की जा रही है कतर में अमेरिका अफगानिस्तान सरकार और तालिबान के बीच वारता चल नही है इस घटना को आतंकियों ने तब अंजाम दिया है जब अमेरिकी विदेश मंत्री माइट पोंफियों खतर में चल रही बैटक में हिस्सा लेने के लिए पहुँच रहे है उससे पहले ही राजधानी काबोल एक के बाद एक कई धमाकों से तहल गई जिसमें अभी तक पांस से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और एक दरजल से जादा लोग खायल है बताया जा रहा है कि काबूल में रॉकेट से लगातार 14 धमाके किये गए अफगानिस्तान के आत्रिक मंत्राले ने बताया कि काबूल के अलग-अलग इलाकों को निशाना बना कर ये हमला किया गया है फिलहाल खायलों को अस्पताल में भरती कराया गया है और अफगान सुरक्षवर पूरे मामले की जाज में जुकी है अभी तक किसी भी संगठन ने इन धमाकों की जिम्मेदारी नहीं ली है वही तालिबान ने भी इसमें अपनी सनलिप्तवता से इंकार कर दिया है इससे पहले अफगानिस्तान के मुखे शहरों जिनमें काबूल भी शामिल है वहाँ तालिबान और इस्लामिक स्टेट द्वारा आतन की हमले किये गए थे आज तक प्यूर्व दुनिया के सबसे आकरमक विकेट कीपर बल्लेबाजों में से एक इंग्लेंड के जॉस पटलर की बल्लेबाजी भला किसे पसंद रहा है लेकिन हाल में इंग्लिश टीम के बल्लेबाज बटलर अपनी ननी बेती की वोच्छे सो सोचल मीडिया पर काफी सुर्ख्यां बटो रहे हैं तरसल सोचल मीडिया पर अपलोड किया गया उनका एक वीडियो लोगों को काफी पसंद आ रहा है वाय को कुटार प्रोड कारीग सुर्ण ли पीटलर चाहिव बेटी सुर्ण के लिखंज रहे हैं जब फारीपी एक विडियो ने कना के बाता तरफ उनकी पातार के बारे मेंगे च्र। हाइट ब dependency क Gir टमयेешеती milliseconds बच्ची है दुनिया आज तक मैं अभी के लिए बस अतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक